नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों, बिहार दरोगा मेंस का प्रैक्टिस सेट सभी को पता है, डेली आठ बजे वीडियो अपलोड होता है। मैंने आज से पचास दिन का टारगेट लेके चला है ताकि आप सभी लोग का जो प्रैक्टिस सेट है और भी बेहतर हो जाए, क्योंकि सभी को पता है डेढ़ महीने के अंदर में एग्जाम होने का पूरा चांस है आपका बीपीएसएससी यानी बिहार दरोगा मेंस का एग्जाम। तो आप सभी लोग और भी बेहतर तैयारी कीजिए और घर पे तैयारी कीजिए, प्रैक्टिस सेट ज़्यादा ध्यान दीजिए। जो आपका कन्फ्यूजन है उसको डेली बेस पे दूर करने का पूरा कोशिश किया कीजिए, ठीक है। आज का जो प्रैक्टिस सेट है, अगर आप इसमें पैंतीस प्लस भी क्वेश्चन सही करते हैं तो आपका यहाँ पे जो तैयारी है बेहतर तरीके से चल रहा है। अब वो समय आ गया है कि अपनी तैयारी को जांचने का, क्योंकि अब समय ज़्यादा नहीं रह चुका है। बस आपको अपनी तैयारी और कन्फ्यूजन को दूर करना है। ये आपका इकहत्तरवां प्रैक्टिस सेट है और आपका डेली बेस पे आठ बजे चलता है। चलिएगा आज का पहला प्रश्न देख लेते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि आंतरिक सुरक्षा अकादमी अवस्थित है। आंतरिक सुरक्षा अकादमी आपका अवस्थित है। आंसर करिएगा, आपको पाँच सेकंड का समय मिलेगा आप सभी लोगों को आंसर करने का, ठीक है, पाँच सेकंड। चलेगा, उत्तर क्या हो जाएगा? आंतरिक सुरक्षा अकादमी आपका कहाँ पर अवस्थित है? तो माउंट आबू यानी राजस्थान में। आपका ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा, लास्ट में कमेंट करिएगा कि आप सभी लोग कितना सही कर पा रहे हैं। आज का लाइक का टारगेट आपका तीन सौ का है, ठीक है, इसको कंप्लीट करिए ताकि आपका आगे का प्रैक्टिस सेट रेगुलर बेस पे आ सके। तीन सौ लाइक जो है ये आप तुरंत कंप्लीट कर देंगे, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। मोटिवेट करने के लिए कम से कम तीन सौ लाइक्स आना चाहिए। कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा की इच्छा तक ही पद पर बने रह सकते हैं? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न आज का एक एक प्रश्न है। पाँच सेकेंड। उत्तर क्या हो जाएगा? आपका राज्यपाल हो जाएगा, यानी आपका ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष पद त्यागना चाहे तो उसे त्याग अपना त्याग पत्र देना चाहिए किसको? किसको त्याग पत्र देना चाहिए? अगर किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष पद त्यागना चाहे तो उसे अपना त्याग पत्र किसे देना चाहिए? तो वो आपको उपाध्यक्ष को देना चाहिए, यानी आपका सी उत्तर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। नोट करिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सभी प्रकार के सामाजिक विभेद का उन्मूलन मानवाधिकार की किस पीढ़ी के अंतर्गत आता है? चलिएगा आंसर करिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर फोर का उत्तर क्या होगा? बहुत सही, सभी ने आंसर यहाँ पर किया होगा दूसरी पीढ़ी। क्या हो जाएगा? बी आपका यहाँ पे उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि संघ का कर्तव्य होगा कि बाहरी आक्रमण तथा आंतरिक गड़बड़ी से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे। कौन से अनुच्छेद में यह आपका पड़ता है?
चलिएगा उत्तर आप सभी लोग सही करिएगा, कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे गलत नहीं करेगा। उत्तर हो जाएगा 355 यानी 355 आर्टिकल में आपका ये प्रावधान किया गया है। नोट करिएगा, इंपॉर्टेंट है। संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है किसको? चलिएगा आंसर करिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर हो जाएगा आपका राष्ट्रपति, यानी बी आपका उत्तर राष्ट्रपति सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, और ये आपके कौन से आर्टिकल में है ये भी देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का तो आर्टिकल 223 में आपका ये प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है कि छियासीवें संशोधन द्वारा प्रस्तावित शिक्षा का अधिकार किस वर्ष से लागू किया गया? तो ये आपका 2010 में ये लागू किया गया था। क्या याद रखना है? 2010 इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि अन्य पशुओं के मांस की तुलना में मछली का उपभोग स्वास्थ्यकर माना जाता है क्योंकि मछली में क्या होता है? चलिएगा आंसर करिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर एट का उत्तर हो जाएगा आपका बहुअसंतृप्त वसा अम्ल, यानी आपका ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि भारी मशीनों के उपयोग के लिए स्नेहक कौन सा है? बहुत सही, सभी ने आंसर यहाँ पे ग्रेफाइट बताया होगा, जो कि सभी का उत्तर यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला है कि पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन है? पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन है? सभी को पता होगा, यहाँ पे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग हो जाएंगे। अब आपको कमेंट करना है, क्वेश्चन नंबर लिखना है कमेंट में दस बराबर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन का आविष्कार कब किया था, ये भी आपको याद होना चाहिए, यहाँ से भी प्रश्न आपका पूछा जाता है। चलिएगा अगला प्रश्न है कि कमरे में लगा हुआ वातानुकूलन यानी वातालु वातानुकूलक क्या नियंत्रित करता है? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, केवल आर्द्रता एवं तापमान। बी आपका उत्तर सही होगा। मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने के यानी सूजन आ जाने से होने वाला रोग आपका कौन सा है?
चलिएगा, उत्तर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन डी हो जाएगा मेनिनजाइटिस, यानी डी आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। जब दो लोग आपस में बात करते हैं तब कितने डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है? कितने डेसिबल तक ध्वनि आपकी उत्पन्न होती है? तो लगभग देखा दे, देखा जाए तो आपका तीस डेसिबल तक आपका ध्वनि उत्पन्न होती है, याद रखना है। प्रकाश संश्लेषण में पौधों द्वारा निम्न में से कौन से गैस उपयोग की जाती है? उत्तर हो जाएगा option B carbon dioxide, B आपका यहाँ पे उत्तर सही हो जाएगा। नाभिकीय रिएक्टर में विमंदा विमंदक और प्रति प्रशीतक दोनों की तरफ प्रयुक्त होने वाला पदार्थ आपका कौन सा है? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का उत्तर। चलिएगा, बहुत सही, पंद्रह का उत्तर हो जाएगा आपका भारी पानी, यानी बी आपका उत्तर यहाँ पे करेक्ट उत्तर होगा। सभी ने आंसर यहाँ पे सही करना है, एक भी क्वेश्चन किसी को गलत नहीं करना है। एम्फीबिया बताता है, एम्फीबिया आपका क्या बताता है? चलिएगा, उत्तर हो जाएगा जल एवं स्वस्थ, यानी जल एवं स्थल दोनों पर ही रहने सकने वाले पशुओं को ये आपके उभयचर भी कहलाते हैं, तो आपका डी उत्तर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि लोहे की कील पर, यानी लोहे की कील पर क्यों तैरते हैं, यानी पारे पर क्यों तैरते हैं जबकि वह पानी में डूब जाते हैं? चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह का उत्तर सभी को पता है, लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम, यानी यहाँ पारे होना चाहिए, मिसप्रिंट हुआ है, आपका सी उत्तर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए केसर उत्तर हो जाएगा यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर अठारह का केसर, यहाँ पे कैंसर नहीं होना चाहिए, केसर होता है सूखा मिश्रण। आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर अठारह का उत्तर क्या होगा? केसर आपका सूखा मिश्रण है किसका? तो वो आपका फूल के बीज बनाने वाले भागों का है, ये आपका सी उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? निम्न में से कौन सा आपका प्राथमिक रंग नहीं है? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट है। उत्तर हो जाएगा आपका पीला रंग, ये आपका प्राथमिक रंग नहीं है, बाकी काला, लाल और नीला ये आपका प्राथमिक रंग के अंतर्गत आता है। हीरे की यानी खनिजीय बनावट क्या है?
खनिजीय बनावट क्या है? उत्तर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का कार्बन। सभी को पता है कार्बन हीरे का मुख्य है भाग, ये आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। प्रकाश के निम्न प्रकारों में से किनका पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट है आपका क्वेश्चन। चलिएगा, बहुत सही उत्तर हो जाएगा आपका नीला और लाल, बी आपका उत्तर करेक्ट हो जाएगा। मनुष्य शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट है, नोट करिएगा। उत्तर हो जाएगा डायलिसिस। क्या हो जाएगा? डायलिसिस आपका उत्तर हो जाएगा। सीरा अति उत्तम कच्चा माल है। चलिएगा, बहुत सही, सभी ने आंसर यहाँ पे पावर अल्कोहल के रूप में ये बताया होगा। सी आपका उत्तर यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? निम्न में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? आंसर हो जाएगा आपका गायों से। क्या हो जाएगा? गायों से आपका उत्तर हो जाएगा बी। दीमक को यह भी कहा जाता है, यानी चींटी, लाल चींटी, श्वेत चींटी या फिर श्याम चींटी। आंसर करिएगा, दीमक को एक प्रकार का देखा जाए तो आ, हो जाएगा आपका श्वेत चींटी, यानी सी उत्तर हो जाएगा। ये विषाणु जनित बीमारी है, यह आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। यार ये लग रहा है 24 का क्वेश्चन गलत है, ठीक है, इसको आप देखिएगा। निम्न में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है, तो आप इसको आंसर करिएगा, ठीक है। हमको लग रहा है थोड़ा सा मिस्टेक है, कोशिश करिएगा सही करने का। चलिए अगला प्रश्न है कि सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन कहाँ से आता है? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट है, नोट करिएगा ये सब प्रश्न। चलिएगा क्वेश्चन नंबर 27 का उत्तर हो जाएगा आपका डेफोडील, यानी आपका बी उत्तर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न है कि ग्रीन बुक किस देश का सरकारी दस्तावेज है? ग्रीन बुक किस देश का सरकारी दस्तावेज है? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिएगा उत्तर हो जाएगा आपका इटली और ईरान, यानी दोनों देश का आपका हो जाएगा 28 का। चंद्रयान प्रथम कब प्रक्षेपित किया गया?
बहुत सही, सभी ने आंसर यहाँ पे किया होगा 22 अक्टूबर 2008 में। निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? देखिए ये सब आपका क्या है, ये आपका पुराना नाम है। घाना गोल्ड कोस्ट ये सही है, थाईलैंड श्याम ये सही है, इथोपिया अबिसिनिया ये भी सही है, हांगकांग फार्मोसा का नहीं है, ये आपका ताइवान का पुराना नाम है, याद रखना है। डी आपका गलत उत्तर हो जाएगा। अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था, किसके लिए? यह आपका कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए इनको प्रदान किया गया था अमर्त्य सेन को। अगला है कि निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? तो देखिएगा आपका उत्तर हो जाएगा क्या, बी हो जाएगा नारायण घाट। ये आपके आर के, सॉरी आर के नारायण नहीं है, बल्कि ये गुलजारी लाल नंद, नंदा से आपका ये संबंधित है। बाकी आपका ए बी डी ये आपका सही है। नेक्स्ट है कि एस्किमो निवास स्थान को क्या कहते हैं? एस्किमो निवास स्थान को क्या कहा जाता है? आंसर करिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिएगा, इसको इग्लू कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। इसकी आकृति अर्धगोलाकार होती है, याद रखना है अर्धगोलाकार। अगला है कि तमाशा, तमाशा संगीत नाटक का प्रसिद्ध लोक स्वरूप है और यह संबंधित है। उत्तर क्या होगा सभी लोगों का? महाराष्ट्र हो जाएगा। तमाशा, ये आपका दहीहंडी, ये सब आपका महाराष्ट्र में देखने को मिलता है। अगला है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इसमें से बताना है कि निम्न में से कौन इसमें गलत है। देखते हैं, अग्नि भूमि से भूमि ये सही है, त्रिशूल भूमि से भूमि ये भी सही है, आकाश हवा से हवा ये भी सही है, लेकिन पृथ्वी आपका भूमि से आकाश नहीं, ये आपका भूमि से भूमि होना चाहिए। क्या होना चाहिए? भूमि से भूमि, याद रखना है सभी को। निम्न में से कौन एक, यानी कौन सा एक भारतीय रिजर्व बैंक के कार्य नहीं है? उत्तर हो जाएगा आपका साक्स रीजन, ये आपका वाणिज्यिक बैंकों का काम होता है, यानी डी आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला है कि पिछड़े देशों को लिए रोलिंग प्लान का सुझाव किसने दिया था? रोलिंग प्लान का सिद्धांत किसने दिया था? इंपॉर्टेंट है, नोट करिएगा। चलिएगा, जी मिडल हो जाएगा, यानी आपका क्वेश्चन नंबर सैंतीस का उत्तर ए हो जाएगा। सभी का मैं कमेंट देखूंगा कौन कितना सही कर पा रहा है। पैंतीस प्लस सभी का क्वेश्चन है, सही होना चाहिए। किस आर्थिक सर्वेक्षण में पहली बार धारणीय विकास और जलवायु परिवर्तन का नवीन अध्याय जोड़ा गया था? आंसर करिएगा सभी लोग।
उत्तर हो जाएगा 2011 और 12। बी आपका उत्तर यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। भारत में घाटे की वित्त व्यवस्था किसके लिए संस्थानों यानी सं, संसाधनों को बढ़ने के लिए उपयोग की जाती है? आंसर करिएगा, किसके लिए, किसके लिए ये उपयोग की जाती है? तो ये की जाती है आर्थिक विकास के लिए। ये आपका उत्तर यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बीस सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम सर्वप्रथम का प्रारंभ किया गया किसमें? चलिएगा, बहुत सही, यह आपका 1975 में प्रारंभ किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य कृषि एवं औद्योगिक रूप को बढ़ावा देना था। याद रखना है, कृषि एवं मुख्य उद्देश्य को यानी कृषि एवं औद्योगिक रूप को बढ़ावा देना था। बी आपका उत्तर सही हो जाएगा। चलिएगा, द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी? आंसर करिएगा सभी लोग। उत्तर हो जाएगा पूर्ण स्वतंत्र का आश्वासन मिलने पर ब्रिटेन को सहयोग देना। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट कौन था? चलिएगा, ये हो जाएगा आपका मोहम्मद शाह। इसे रंगीला भी कहा जाता है, यानी मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से भी जाना जाता है। अब आपको कमेंट करना है कि मयूर सिंहासन किसने बनवाया था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मयूर सिंहासन किसने बनवाया था? अगर याद है तो कमेंट करिएगा। मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है। करेक्ट आंसर सभी को बताना है और नोट करना है। चलिएगा, बहुत सही। 43 का उत्तर हो जाएगा आपका राजकीय भूमि से प्राप्त आय। सी आपका यहाँ पे उत्तर सही हो जाएगा। एक नवंबर उन्नीस सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़कर लॉर्ड कैनिंग ने सुनाया था। चलिएगा, बहुत सही। सभी का उत्तर यहाँ पे 44 का ए हो जाएगा इलाहाबाद में। निम्न में से किस वायसराय के कार्यकाल में भारतीयों को रे बहादुर और खान बहादुर उपाधियों प्रदान करना यानी उपाधियां प्रदान करना प्रारंभ हुआ? उत्तर सभी को पता होना चाहिए, बी हो जाएगा लॉर्ड लिटन। बी आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसको भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को संगठित किया गया?
चलिएगा, ये हो जाएगा आपका जयप्रकाश नारायण, डी आपका उत्तर सही हो जाएगा। 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन की शाखा की स्थापना की हुई। चलिएगा, 47 का सभी का उत्तर हो जाएगा अमीर की अध्यक्षता में, यानी आमिर की अध्यक्षता में, अमीर नहीं आमिर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया था? वो किया था गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ अपने आंदोलन में भारतीय मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करना चाहता था, यानी बी आपका उत्तर सही हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट है, किस एक ने 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में सं, ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की थी? तो वो कौन से सभा में हुआ था? तो द पूना सार्वजनिक सभा में ये आपका हुआ था। डी आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। यह कथन हम भारत को या तो आज़ाद करेंगे या फिर आज़ाद के प्रयास में दिवंगत होंगे, किससे जुड़ा है? यह आपका फाइनली देखा जाए तो भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ा है। गांधी जी ने इसी समय यह नारा दिया था, करो या मरो का, यानी आज़ाद करो या फिर मर जाओ। देखा जाए तो आपका डी उत्तर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिएगा दोस्तों, आपका यहाँ पे 50 क्वेश्चन समाप्त होता है। अब आपको यहाँ पे आपका प्रयास बनता है कि आप सभी लोग 50 में से कितना क्वेश्चन सही कर पाए हैं, तो आप कमेंट करिएगा आप कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। लाइक्स करके जाइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोग आपके, आपके सहयोग से वो लोग भी जुड़ पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में जल्द ही मिलेंगे। तब तक तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।